Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर शेयर करने वाली हूँ सेम के अचार की recipe. तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सौंफ, जीरा, अजवाइन और मेथी, धनिया, ये सबको हम भून लेंगे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब ये मसाला हमारा यहाँ पे भुन चुका है, खड़े मसाले। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ दूसरी तरफ़ मैंने सेम ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने इसे बीच से कट कर लिया है। और अब हम यहाँ पे इसे बॉईल कर लेंगे। तो सीम हमारा यहाँ पे अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसे छान करके और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे इसे। और यहाँ पे हमने जो खड़े मसाले भुने थे ये भी ठंडा हो चुका है। तो अब इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे ग्राइंडर में। तो यहाँ पे हमने मसाले को ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे अलग निकाल लेंगे। और अब हमने दूसरी तरफ़ एक पैन लिया है। पैन में मैंने लिया है सरसों का तेल। और अब हम यहाँ पे डालेंगे हींग। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे हमने जो मसाले ग्राइंड करके रखे थे, उसे हम यहाँ पे डाल देंगे। और यहाँ पे हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे आमचूर पाउडर। और इन सभी मसालों को डालने के बाद हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे तेल में। तो यहाँ पे मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे से मिल चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे, हमने जो बॉईल करके जो सेम रखा था उसे अब हम यहाँ पे डाल देंगे। और इसे डालने के बाद अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। और अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा विनेगर। और सभी चीज़ों को हम वापस से अच्छे से मिक्स कर देंगे।
आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी recipe है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। और मुझे कमेंट करके बताएँ कि कैसी बनी है। तो यहाँ पे हमने इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है मसालों को सेम के साथ। तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो थोड़ी देर के बाद सेम और जो हम, हमारा मसाला था वो सभी एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इसे अलग निकाल लेंगे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।